नमस्कार, मैं हूँ अंजलि और आप देख रहे हैं CNN NEWS. तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की प्रमुख खबर से।
आज खुली हवा में हम सांस ले रहे हैं और सुरक्षित हैं, क्योंकि हमारी रक्षा के लिए खाकी वर्दीधारी पुलिस जवान हैं, मगर छत्तीसगढ़ के पुलिस जवान इन दिनों अव्यवस्था से खफा थे। थाने में हथियार जमा कर लगातार तीसरे दिन भी आंदोलन पर डटे हैं। तीन वर्षों पहले पुलिस के आंदोलन को बल मिला। आंदोलन के बाद अव्यवस्था सुधरने की उम्मीद थी, मगर अनुशासन का ऐसा पाठ कि सब आक्रोश अंदर ही अंदर धधक रहा है। पुलिस परिवार ने जब आंदोलन छेड़ा तो उनके समर्थन में सहायक आरक्षकों ने हथियार जमा कर आंदोलन में कूद गए। पुलिस के करीब एक हज़ार जवान आंदोलन कर रहे हैं। सबने पुलिस अफसरों पर उनके परिवार वालों से बदसलूकी करने का आरोप लगाया है। पुलिस के आंदोलन में वर्दीधारी सीएफ, डीएफ, सहायक आरक्षक, एसटीएफ, जेल प्रहरी और नगर सेना के परिवार जवान अप्रत्यक्ष रूप से शामिल हैं। हालाँकि राजधानी रायपुर में चलने वाला आंदोलन शांत हुआ, लेकिन बस्तर के बीजापुर में आंदोलन अब भी जारी है। जवान शुक्रवार को भी आंदोलन कर रहे हैं। पुलिस के आला अधिकारी उनके मान मनोबल में लगे हैं, लेकिन फ़िलहाल कोई हल नहीं निकला है। राज्य सरकार ने बनाई high power committee. Bijapur SP Kamlochan Kashyap का कहना है कि सभी से आंदोलनकारी पुलिस जवानों से बातचीत की जा रही है। राज्य सरकार ने हाई पावर कमेटी का गठन किया है, मांगों पर कमेटी विचार करेगी। इस बीच आंदोलन के समर्थन में भाजपा के वरिष्ठ नेता और पूर्व मंत्री महेश गागड़ा पहुँचे थे। सहायक आरक्षकों की नाराज़गी उन्हें झेलनी पड़ी। पूर्व मंत्री महेश गागड़ा ने कहा कि अंदरूनी इलाके की सुरक्षा व्यवस्था चौपट हो गई, सरकार को जायज़ मांगों पर ध्यान देना चाहिए। इस आंदोलन को लेकर कांग्रेस के प्रवक्ता धनंजय सिंह ठाकुर का कहना है कि प्रदेश की सरकार संवेदनशील है। मांगों को लेकर चार सदस्यीय हाई पावर कमेटी का गठन किया गया है। कमेटी सरकार की रिपोर्ट सौंपेगी, उनकी जायज़ मांगे पूरी होंगी। पुलिस परिवार की बाईस सूत्रीय मांगे हैं, जिनमें अट्ठाईस ग्रेड पे सहायक आरक्षकों का संविलियन, नगर सेना का समान काम समान वेतन, साप्ताहिक अवकाश, आठ घंटे की ड्यूटी सहित कई मांगे शामिल हैं। इन मांगों को लेकर पहले भी पुलिस परिवार के सदस्य सरकार के खिलाफ धरना दे चुके हैं। छत्तीसगढ़ के बस्तर से चंचल श्रीवास्तव की रिपोर्ट।
खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही। मिलते हैं फिर ऐसी ही किसी प्रमुख खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए CNN NEWS.